तो भाई जिस चीज़ का वेट था फाइनली वो जो है अभी होने लग चुका है, क्योंकि चाइना के अंदर Xiaomi ने enhanced experience beta version release कर दिया है। Xiaomi 14 हुआ, Xiaomi Pad 6s Pro वगैरह हुआ, एक और डिवाइस था जिसका मैंने आपको ऑलरेडी पिछले वीडियोस के अंदर बताया था जब बीटा टेस्टिंग स्टार्ट हुई थी, अगर आप रेगुलरली वॉच करते हो तो। अब उसका भाई नया APK आ चुका है System Launcher का, और उसका जो वर्जन है वो चेंज हो चुका है, नए एनिमेशन आ चुके हैं और एनिमेशन टेस्ट भी आपको इस वीडियो के अंदर मैं दिखाऊंगा, प्लस और क्या-क्या नए फीचर्स आपको मिलते हैं। डेफिनेटली इस वीडियो को एंड तक देखते रहना। उसी के साथ देखो भाई एक जो है ग्लिम्प्स दे देता हूँ, ये iOS 18 का कंट्रोल सेंटर है और इसमें पेजेस भी काफ़ी अच्छे से वर्किंग है। देखो काफ़ी लोग इसको बिना रूट के इंस्टॉल करना चाहते हैं और ये बिना रूट के ही मैं आपको जो है नेक्स्ट वीडियो लाने वाला हूँ आज ही। तो चैनल पे पहली बार आए तो भाई तभी मैं बोलता हूँ ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना और इस वीडियो पे हंड्रेड लाइक्स का टारगेट है भाई, डेफिनेटली जो है हंड्रेड लाइक्स कंप्लीट कर देना। चलो अब मेन चीज़ के ऊपर आते हैं जो कि है हमारा System Launcher. सबसे पहले मैं आपको APK का वर्जन दिखा देता हूँ। यहाँ पे अगर आप चलोगे तो सिंपली मैं जो है टेलीग्राम चैनल से आपको दिखाता हूँ, वहाँ पे आपको बेटर तरीके से समझ में आ जाएगा। तो मैंने ऑलरेडी इसका APK post कर दिया है। अब डेडिकेटेड वीडियो बनाना ज़रूरी हो गया था क्योंकि इसमें बड़े चेंजेस है। सबसे पहले अगर आप ध्यान से देखोगे 5.39.30.9413 आपको इसका वर्जन देखने को मिलता है। अगर आप लॉन्चर के ऊपर जाओगे ना, यानी कि मैं आपको यहाँ पर जो बीटा फोर आया था, ये देखो बीटा फोर का वीडियो मैंने डाला है, इसका जो वर्जन है वो स्टार्ट हो रहा है 4.39। इससे पहले जितने भी अपडेट आए ना हाइपर ओएस के बाद से, उन सभी का 4.39 से स्टार्टिंग होता है, बट ये 2.0 का है और यहाँ पे 5.39 से इसकी स्टार्टिंग हो रही है, जो कि आप देख सकते हो। और इनहेंस्ड जो एक्सपीरियंस वर्जन है ना, उसका नया अपडेट आया है तीन डिवाइसेस के लिए, तो उससे इस लॉन्चर को एक्सट्रैक्ट किया गया है। सबसे पहले तो यहाँ पे चेंजेस देख सकते हो। First version of HyperOS 1.1 with Android 15, ये 1.1 beta के लिए यूज़ किया गया है, बट ये एक्चुअल में 2.0 की टेस्टिंग है। New style of changing the desktop grid, उसके बाद new way to change folder size and edit folder names, उसके बाद ऑप्टिमाइजेशन ऑफ एप्लीकेशन ओपनिंग, उसके बाद improvements in animations and exiting applications, यानी कि app opening and closing animations के अंदर थोड़ी इंप्रूवमेंट आपको मिलती है। अब एक्चुअल में मैंने इसको सिंपली इंस्टॉल कर लिया है, जैसा मैंने आपको बताता बताया है। अगर आप इसको इंस्टॉल भी करना चाहते हो, देखो सिंपली आप यहाँ पर जाके जो है टैप कर सकते हो। मैंने बीटा फोर इंस्टॉल कर रखा था, तब से मैं वही यूज़ कर रहा था, और उसके बाद मेरे को डिफरेंसेस क्या मिले जो कि मैं आपको बताऊंगा। तो कुछ इस तरीके से सिंपली आप डाउनलोड कर लेना, इसका जो मैं लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और उसके बाद चेंजेस मेरे को क्या नोटिस हुए, सबसे पहले हम थीम ऐप के अंदर चलते हैं और यहाँ पे my account के अंदर चलते हैं, उसके बाद आइकॉन्स के ऊपर चलते हैं, आइकॉन साइज़ के ऊपर। तो देख सकते हो मैक्सिमम जो आप यहाँ पर जो है साइज़ है ना इसका कुछ इतना ही कर सकते हो। और फिलहाल के लिए ये भाई अच्छा हो चुका है पहले से, अगर आप इसको कंपेयर करते हो। यहाँ पे पहले वाले में ना थोड़े से छोटे थे आइकॉन्स, बट यहाँ पे थोड़े इंक्रीज हो चुके हैं।
अब अगर आप यहाँ पर पिंच करते हो कुछ इस तरीके से तो सबसे पहले तो एनिमेशन में इंप्रूवमेंट आपको मिल जाएगी। हालांकि ये इतने स्मूथ नहीं मिलते, हैप्टिक फीडबैक भी आपको फील होगा अगर आपका फ़ोन फ्लैगशिप है। दूसरी चीज़ आपको क्या नोटिस होगी, देखो यहाँ पे चार आइकॉन्स आ सकते हैं, तो इसीलिए इसने ऑलरेडी इंडिकेट कर दिया है कुछ इस तरीके से। कॉर्नर का एक आपको इंडिकेशन देखने को मिल जाता है जो कि आप यहाँ पे साफ-साफ देख सकते हो। अगर आप यहाँ पर सेटिंग के अंदर जाओगे, पहले तो एक चीज़ और दिखा देता हूँ। यहाँ पे जो ये विजेट्स, वॉलपेपर और सेटिंग का ऐप है ना, यहाँ पे जो आइकॉन मिलता है ये काफ़ी ज़्यादा डार्क हो चुका है इसका बैकग्राउंड, जो कि आप ध्यान से देख सकते हो। पहले ऐसा नहीं था, बट यहाँ पे इस अपडेट में ये चीज़ हो चुकी है। सेटिंग के अंदर जाओगे तो यहाँ पे आपको HyperOS 2.0 का सेटिंग का लेआउट मिल जाता है, जो कि आप यहाँ पर ध्यान से देखो तो बीच में थोड़ी सी स्पेस आपको यहाँ पर मिल जाती है होम स्क्रीन जो लेआउट है उसके, और ये मोर का जो बटन है, तो ऐसा रीडिजाइंड सेटिंग का पेज यहाँ पे लेटेस्ट बीटा में पुश कर दिया है पूरी सेटिंग के लिए। बट ये चीज़ आपको इस ऐप के अंदर देखने को मिल जाती है। वैसे नए system apps जब आएंगे ना 2.0 के एक्सट्रैक्टेड, उसका वीडियो भी आपको मिल जाएगा इस चैनल पे, तो बोल रहा हूँ भाई सब्सक्राइब करके रखना। अगर आप ट्रांजिशन इफेक्ट के अंदर जाओगे तो यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं मिलते, बट अगर आप डिफॉल्ट स्क्रीन के ऊपर जाओगे इसका लेआउट चेंज हो चुका है। ध्यान से अगर आप देखोगे तो इसके अंदर भी आपको देखो जो पेजेस है ना यहाँ पे, यानी कि जो मेन आपके डिफरेंट पेजेस होते हैं वहां पर भी जो है जितनी स्पेस में जो आइकॉन्स आ चुके हैं या फिर आ सकते हैं, वहां पे आइकॉन्स की जगह पे आपको एक स्ट्रोक का इफेक्ट देखने को मिलता है, जैसा मैंने आपको पहले दिखाया। इसके अंदर भी देख सकते हो ये इंडिकेट करता है कितने आइकॉन्स यहाँ पे और आ सकते हैं, तो ये आपको एक नया चेंज देखने के लिए मिल जाएगा। उसके बाद भाई यहाँ पे जो है आपको बाकी सारे चेंजेस सेम मिल जाते हैं। मोर के अंदर भी आप जा सकते हो, बट जो एनिमेशन है ना वो यहाँ से इंप्रूव हो चुके हैं, जो कि आपको यहाँ पर फील होगा। बट ये अनस्टेबल है फिलहाल के लिए क्योंकि बीटा वर्जन है। अब हम चलते हैं यहाँ पर फोल्डर के अंदर। तो फोल्डर के अंदर देखोगे तो यहाँ पे नया एनिमेशन आपको मिल जाएगा। जब आप ओपन करोगे तो नीचे से स्वाइप अप होता है और ये चीज़ आप नोटिस कर पाओगे। सेम चीज़ें आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है। अब अगर आप सेटिंग के अंदर जाना चाहते हो तो मैं आपको सेटिंग के अंदर भी चीज़ें चेक करवा देता हूँ। होम स्क्रीन में जाओगे सब कुछ सेम है, एनिमेशन स्पीड का ऑप्शन रहेगा यहाँ पे स्टैंडर्ड, और ये डेंस मोड आ चुका है जो कि आप ध्यान से देखोगे। और इसमें भी चीज़ें यहाँ पे देख सकते हो भाई ऑलरेडी अपडेट हो चुकी हैं। जो आइकॉन्स की प्लेसमेंट है वो इसने ऑलरेडी इंडिकेट कर दी है, बट आइकॉन का साइज काफ़ी ज़्यादा जो है इंक्रीज हो चुका है इस अपडेट के अंदर। बाकी एनिमेशन हुए यहाँ पर, और अभी तक जो है वो iOS वाला रिसेंट नहीं ऐड किया गया। अब लास्ट में हम यहाँ पर एनिमेशन टेस्ट कर लेते हैं। देखो एक चीज़ का डिफरेंस आपको मिल जाएगा। देखो यहाँ पे जो है आप क्लोज करते हो ना ऐप को, देखो स्मूथ है, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही मेरे को ऐसे मेजर, तो यानी कि आप डेली यूज़ पे इसको यूज़ कर पाओगे। बट जब आप ऐप को क्लोज करते हो ना तो यहाँ पे राउंडेड कॉर्नर्स आपको नहीं मिलते, ये स्क्वायरिश जो है आपको आइकॉन देखने को मिलता है। अगर आप यहाँ पे इसको ध्यान से नोटिस करोगे, देखो जब मैं क्लोज करने की कोशिश करता हूं तो यहाँ पे आपको जो है इसका प्रॉपर आइकॉन नहीं देखने को मिलता, यानी कि इसको जो है लोड नहीं कर पाता। बट स्टिल यहाँ पे जो है app opening closing animation most of the time smooth मिलेगी, बट स्टिल ये बीटा वर्जन है तो बग्स आपको एनिमेशंस में देखने के लिए मिल सकते हैं।